ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर या ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर अर्थात सबसे बड़ा सार्वभाजक या महत्तम समापवर्तक वीडियो में आपका स्वागत है। यदि आपसे यह पूछा जाए कि सबसे बड़ा सार्वभाजक यानी ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर क्या है 12 और 8 का, या ये पूछा जाए कि महत्तम समापवर्तक यानी ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर क्या है 12 और 8 का, यहाँ ये सी है कॉमन के लिए। आप यहाँ ये जान लें कि इन दोनों का अर्थ एक ही है। कहने का अर्थ है भाजक और गुणनखंड वो संख्या है जिससे कोई दूसरी संख्या विभाज्य है। तो भाजक और गुणनखंड एक ही बात हुई। तो चलिए देखते हैं कि सबसे बड़ा सार्वभाजक ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर अथवा सबसे बड़ा गुणनखंड ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर 12 और 8 का क्या है। हम इसे सरल विधि से जानेंगे। सबसे पहले प्रत्येक संख्या के गुणनखंड यानी फैक्टर्स बना लेते हैं। तो पहले हम सभी गुणनखंड लेते हैं संख्या 12 के। तो एक फैक्टर है, दो से 12 को भाग दे सकते हैं, तीन से 12 विभाज्य है, चार से 12 विभाज्य है, पाँच से विभाज्य नहीं है, छह से विभाज्य है क्योंकि दो गुणा छह बराबर होता है बारह, और बारह भी विभाज्य है क्योंकि एक गुणा बारह होता है बारह। तो ये हो गए गुणनखंड बारह के। अब लेते हैं गुणनखंड आठ के। आठ एक से विभाज्य है, दो से विभाज्य है आठ, तीन से भाग नहीं दे सकते, चार से भाग दे सकते हैं, और अंतिम गुणनखंड एक गुणा आठ तो आठ। तो हमें अब सभी गुणनखंड मिल गए बारह और आठ के। तो इन फैक्टर्स में अब कॉमन फैक्टर्स देखते हैं बारह और आठ के। इन दोनों में कॉमन फैक्टर है एक। ये कोई विशेष बात नहीं है क्योंकि प्रत्येक पूर्ण संख्या और प्रत्येक पूर्णांक का कॉमन फैक्टर एक तो होता ही है, और इन दोनों में कॉमन फैक्टर है दो, दोनों में ही कॉमन फैक्टर चार भी है। और यहाँ केवल कॉमन फैक्टर्स ही नहीं देखने हैं, हमें तो इनका ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर यानी महत्तम समापवर्तक देखना है। तो सभी कॉमन फैक्टर्स हैं एक, दो और चार, और इनमें सबसे बड़ा क्या है? आसान है, ये है चार। तो महत्तम समापवर्तक बारह और आठ का है चार। मैं इसे यहाँ पर लिख देता हूं, ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर बारह और आठ का है चार। और इसे हम ऐसे भी कह सकते हैं कि ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर सबसे बड़ा सार्वभाजक है बारह और आठ का चार। ये थोड़ा मिटा देता हूं मैं इसे। और अब एक और प्रश्न लेते हैं। सबसे बड़ा सार्वभाजक ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर क्या है 25 और 20 का? इसे भी वैसे ही निकालेंगे, पहले गुणनखंड लेंगे 25 के। सबसे पहले एक, दो से विभाज्य नहीं 25, तीन से भी नहीं, चार से भी नहीं, पांच से है। पांच गुणा पांच पच्चीस होता है और फिर 25। यहां देखिए कि हमें केवल तीन फैक्टर्स मिले हैं। इसके विषय में आप सोचें कि इस संख्या के केवल तीन ही गुणनखंड हैं और जबकि अन्य संख्याओं के फैक्टर्स की गणना एक सम संख्या होती है। अब हम फैक्टर्स निकालते हैं 20 के। 20 के गुणनखंड हैं एक, दो, चार, पाँच, दस और बीस। अब अगर हम इन्हें ध्यान से देखें, इन दोनों में एक है, जो कि होता ही है। इसके अलावा बस एक ही कॉमन फैक्टर है और वो है पाँच। तो ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर यानी सबसे बड़ा सार्वभाजक या ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर यानी महत्तम समापवर्तक 25 और 20 का बराबर है पाँच के। एक और प्रश्न लेते हैं, क्या होगा महत्तम समापवर्तक यानी ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर पाँच और बारह का? तो फैक्टर्स होंगे पाँच के, एक और पाँच, क्योंकि ये एक अभाज्य संख्या है। अभाज्य संख्या के गुणनखंड होते हैं एक और वही संख्या, और अब संख्या बारह। बारह के बहुत फैक्टर्स होते हैं, एक, दो, तीन, चार, छह और बारह। तो अब देखिए कि यहाँ इन दोनों में मात्र एक कॉमन फैक्टर है, अंक एक। तो क्या लगा आपको, थोड़ी निराशा हुई? तो महत्तम समापवर्तक यानी ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर पाँच और बारह का है एक, और यहाँ आप अपनी शब्दावली में एक शब्द और जोड़ लें जिनमें ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर यानी सार्वगुणनखंड केवल एक होता है, सह अभाज्य संख्याएँ यानी को प्राइम नंबर्स कहलाती हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि अभाज्य संख्याओं के फैक्टर्स वही संख्या और एक होते हैं। तो किन्हीं दो अभाज्य संख्याओं का केवल संख्या एक ही ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर होता है। उम्मीद है आप समझ गए होंगे। एक और प्रश्न लेते हैं। सबसे बड़ा सार्वभाजक यानी ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर ज्ञात करेंगे हम छह और बारह का। बारह कुछ ज्यादा ही ले रहे हैं हम, मैं कुछ अधिक रचनात्मक हो जाता हूँ संख्याओं को लेकर। तो क्या होगा ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर छह और बारह का? छह के फैक्टर्स हैं एक, दो, तीन और छह। बारह के फैक्टर्स हैं एक, दो, तीन, अब तो ये लगभग याद से हो गए हैं, तीन, चार, छह और बारह। और अब अगर हम कॉमन फैक्टर्स देखें तो ये है कॉमन एक, दो भी कॉमन फैक्टर है दोनों में, तीन भी दोनों में है और छह भी मौजूद है दोनों में। इनमें सबसे बड़ा कॉमन फैक्टर क्या है? तो ये है छह। तो इस स्थिति में ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर, ओहो कभी मैं डिवाइजर बोलता हूं तो कभी फैक्टर्स, गणितज्ञों को इनमें से एक नाम तय कर लेना चाहिए। ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर 6 और 12 का बराबर है 6 के, अर्थात ये इन दोनों में से एक संख्या ही है, और ठीक ही तो है क्योंकि 6 से विभाज्य है 12। आज बस इतना ही। आशा है अब आप महत्तम समापवर्तक या सार्वगुणनखंड निकाल सकेंगे। अगली वीडियो में आपको कुछ और उदाहरण देकर समझाऊंगा।